नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर Windows And Balcony plants पर। फ्रेंड्स, बहुत बार मैं इस विंडो को आप लोग के साथ शेयर भी की है ढेरों हार्वेस्टिंग के साथ साथ। चलिए आज मैं दिखाती हूँ कबूतर ने मुझे कितना परेशान कर रखा है, लेकिन जो भी है जैसे भी है मुझे बहुत अच्छा लगता है gardening करना, इसलिए मैं उसको छोड़ तो नहीं सकती हूँ ना। देखिए ये जो ग्रो बैग देख रहे हैं, नीचे कंपोस्टिंग का प्रोसेस चल रहा है, ऊपर में सिर्फ चौलाई का कुछ बीज डाला था, जो कि उसके साथ साथ आम के दो गुटली पर भी पौधे निकल आया है और बहुत सारे मेरे चेरी टमाटर के पौधे भी निकल आया है। इसको मैंने बीज नहीं लगाया था, कंपोस्टिंग मैं नीचे कर रहा था, इसके लिए मुझे लग रहा है वही बीज वो निकल कर आ गया है। बहुत हेल्दी पौधा है। ये जो रेड चोलाई मैं यहाँ पर डाला था, नीचे भी कंपोस्टिंग हो रहा है, लेकिन कबूतर ने ख़राब किए हैं बहुत कुछ। देखिए फ्रेंड्स, मेरा आज आप लोग के साथ ये वाला वीडियो इसलिए शेयर करना था जे कम स्पेस पर multi cropping कैसे कर सकते हैं छोटे से छोटे कंटेनर में, वही बातें शेयर करना था। चलिए मैं दिखाती हूँ मेरे curry patta. देखिए curry patta कितने अच्छी तरह से ग्रोथ कर रहा है। पहले इसका ग्रोथ देख लीजिए, ये 12 इंच के कंटेनर में लगा है, उसके नीचे कितने सारे पौधे हैं मैं दिखाऊंगी। देखिए फ्रेंड्स, अगर curry patta को आप लोग घना करना चाहते हैं तो पिंच कर लीजिए। हार्ड प्रूनिंग कर मैं फरवरी महीने में किया था, उसके बाद थोड़ा उसका ब्रांच बड़ा होने के बाद साथ साथ मैं उसको पिंच कर लिया है। अगर आप लोग कोई curry patta घना नहीं होता है तो इस तरह का ट्रिक अप्लाई करेंगे तो हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, ये है malabar spinach. 4 पौधे एक कंटेनर में, malabar spinach के साथ साथ curry patta है और एक तुलसी जी है और curry patta का जो 2 बेबी plants भी निकल आया है, मैं दिखाती हूँ फ्रेंड्स। और एक क्रासुला ओभाटा जो जेड का वेराइटी एक है, उसको भी मैं कब कटिंग यहाँ लगाई थी मुझे याद ही नहीं है, लेकिन वो अच्छे से भी ग्रो हुआ है। देखिए फ्रेंड्स, ये उसका छोटा बेबी plants जो curry patta है उसके नीचे से 2 पौधे बहुत हेल्दी ग्रोथ किए हैं, आप लोग देख सकते हैं। और ये malabar spinach जो कि हमारा जो न्यूट्रिएंट से भरपूर है वो spinach, उसको भी घर पर लगाना बहुत इजी है। क्या है ना फ्रेंड्स, ये 12 इंच का कंटेनर है, इसमें इतने सारे पौधे एक साथ अच्छे से ग्रो किए हैं। इस तरह से अगर लो स्पेस पर gardening करेंगे, और इसका एक बड़ा बात है कि आप लोग मिट्टी हमेशा अच्छे बनाएंगे, जो कि हमारा मैं जो काम करती हूँ वही बातें आप लोग के साथ शेयर करना चाहती हूँ, क्योंकि प्रदूषण को ना फैलते हुए हम लोग अगर किचन का सारे वेस्ट, जैसे कि कुक फूड को छोड़कर जो भी वेस्ट निकलता है उसको हम कंपोस्टिंग करेंगे और इस तरह के पौधे पर देंगे और ऑर्गेनिक सब्जी बहुत इजी से मिल जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, मेरा तुलसी का पौधा भी बहुत घना हो गया है, उसका तना भी बहुत मोटे हो गए हैं। मैं उसको सेपरेट करूँगी, एक दूसरे कंटेनर में लगाऊंगी, लेकिन जब करूँगी मैं आपके साथ शेयर भी करूँगी। देखिए फ्रेंड्स, मैं फरवरी महीने में इस करी पत्ते को मैंने हार्ड प्रूनिंग किया था। उसके बाद जब उसका डंठल थोड़ा ग्रो हो गया है उसके बाद पिंच कर दिया है। देखिए malabar spinach भी बहुत अच्छे से ग्रो किया है क्योंकि मेरे मिट्टी बहुत अच्छे हैं। मैं हमेशा वही बातें आप लोग के साथ दोहराती हूँ कि मैं मिट्टी पर ज़्यादा काम करती हूँ। अगर मिट्टी अच्छा होगा तो एक छोटा सा कंटेनर में भी इतने अच्छे क्वांटिटी में बहुत सारे पौधे लगा सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये जो कंटेनर दिख रहा है इसका मिट्टी बहुत पोरस है, बहुत हेल्दी है। मैं 8 डेज़ के कम से कम 8 या 15 डेज़ में मैं मेरा जो कंपोस्ट है, घर का किचन से निकलता हुआ कंपोस्ट में उसको डाल देती हूँ। जब मैंने वर्मी कंपोस्ट भी मैं महीने में 1-2 बार भी देती हूँ। और इस तरह से पौधे निकल कर आना और सारे पौधे स्वस्थ होना तो बहुत खुशी मिलता है। फ्रेंड्स, क्या करूँ, जो लोग gardening करते होंगे उन लोगों को मेरा फीलिंग्स इजी से पता हो जाएगा, क्योंकि एक अंकुरन अगर plants पर होती है तो खुशी कितना होता है वो बताने का मैं कैसे बताऊंगी मुझे पता ही नहीं है। देखिए फ्रेंड्स, जब करी पत्ते पर आप लोग कुछ हार्वेस्टिंग करेंगे तो यहाँ से हार्वेस्ट कीजिए, पत्ते सिर्फ निकालेंगे नहीं, नहीं तो पौधे को अच्छा नहीं लगेगा। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से कितने अच्छे अच्छे न्यू न्यू कली भी आ गया है। ग्रोथ हमेशा इस तरह से होता है पौधा। जब उसका पिंच कीजिए करिए, उसके बाद 2 ब्रांच वहाँ से ही निकल कर आएगा। आज इतना बारिश हो रहा है इसीलिए मेरा balcony अंधेरा सा छाया हुआ है। ये मेरा कंपोस्ट बिन है, मैं इसमें मेरा किचन वेस्ट को कंपोस्टिंग करती हूँ और आप लोग के साथ बहुत सारे वीडियो में भी मैंने दिखाया है। देखिए ये जो malabar spinach, उसका लीव्स कितने बड़े आए हैं और इसका जो कलर डार्क ग्रीन बहुत आँखों को सुकून भी देता है। फ्रेंड्स, इस तरह से मैं gardening करती हूँ, multi cropping, जो एक कंटेनर में ढेर सारे पौधे भी लगाती हूँ। इस तरह से स्पेस की कमी को मैं हमेशा मेंटेन करके मेरे gardening पर मैं काम करती हूँ। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलूँगी एक न्यू।